मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव में समाजवादी पार्टी ने पूरी ताकत झोंक रखी हुई है। ऐसे में पूरे प्रदेश से तमाम कार्यकर्ता, पदाधिकारीगण, विधायक, सांसद मैनपुरी में ही डटे हुए हैं। लेकिन कुछ ऐसे कहा जाए कार्यकर्ता हैं जो बहुत ही ज़्यादा जोश और जुनून से भरे हुए हैं। उनका जो डेडिकेशन है सैफई परिवार के लिए वो देखते ही बनता है। उनमें से ये आप देख सकते हैं, ये दो शख्स हैं, ये आजमगढ़ के सगड़ी से पहुंचे हुए हैं। सतेंद्र यादव बाइक चला रहे हैं, उनके पीछे उनके साथी हैं। आप बताइए, कब निकले थे आप आजमगढ़ से?
हम सर आज से चौथे रोज़ निकले थे और उसके दो दिन पहले आके सैफई में दाऊ के पास रात भर रुके। फिर माननीय धर्मेंद्र भैया जी से हमारी मुलाकात हुई। उन्होंने फिर जी यहाँ जिला कार्यालय मैनपुरी पे छोड़ा।
कहाँ कहाँ घूम रहे हैं आप?
आ, सर अभी तो ज़्यादा नहीं घूम पाए हैं। कल गए थे सैफई में माननीय नेताजी का जन्मदिन मनाया जा रहा था श्रद्धांजलि देने।
श्रद्धांजलि सभा में थे कल आप, पहली जयंती थी।
हाँ हाँ कल गए। हाँ सर।
क्या माहौल चल रहा है डिंपल भाभी के, के लिए?
माहौल सर ठीक चल रहा है।
ठीक चल रहा है,
अधिक से अधिक मतों से जीतेंगी डिंपल भाभी।
अधिक से अधिक मतों से जीतेंगे। एक और उनके साथी हैं, आप भी साथ में ही आए हैं?
जी सर जी हम लोग साथ में आए।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम akhilesh yadav है।
akhilesh yadav.
जी।
अच्छा, आपने भी नाम अपना ही अखिलेश रखा हुआ है?
नहीं रखा नहीं हुआ है हमारा शुरू से नाम akhilesh yadav ही है। जी।
आपके फादर ने रखा हुआ हाँ? नेताजी के बेटे का नाम अखिलेश है, तो आपका है?
ऐसा नहीं है जब हमारा जब जन्म हुआ था तो नेताजी मतलब तो थे लेकिन भैया का नाम उतना नहीं चल रहा था तो हमारा नाम पहले से ही akhilesh yadav था और नेताजी हम लोगों का हम लोग देखिए अभी तो कल हम लोगों का परमिशन हुआ।
कहाँ कहाँ घूम रहे हैं आप लोग?
हम लोग वहाँ से आए आजमगढ़ से और वहाँ आने के बाद यहाँ ताऊ के पास हम लोग रुके। रुकने के बाद हम लोग फिर यहाँ आए तो कल परमिशन शाम को हम लोगों को मिला। फिर उसके बाद जी मिला उसके बाद हम लोग गए थे सैफई।
जिला प्रशासन से
सैफई गए वहाँ भैया वहाँ श्रद्धांजलि में गए वहाँ पे उसके बाद भैया से भी वहाँ हमारी मुलाकात हो गई थी थोड़ी सी हुई। फिर उनके पी आर ओ आए हम लोगों से मिले मिल के हम लोगों का नाम नंबर भी नोट किया और कहा कि जाओ अब तुम लोग प्रचार करो धन्यवाद भी दिया।
पूरी, मतलब आप पाँच तारीख तक डटे रहेंगे?
एकदम डटे रहेंगे हम लोग।
एकदम डटे रहेंगे। सतेंद्र और अखिलेश, तो आप समझ सकते हैं दो साथी हैं बाइक पर।
जी।
पूरी तरह से मैं तस्वीर दिखाना चाहता हूं कि किस तरीके से जो समाजवादी पार्टी का चुनाव चिन्ह है साइकिल, उसको यहाँ प्रॉपर फ्रेम करवा रखा हुआ है। इसके साथ ही तमाम जो फोटोग्राफ्स नज़र आ रहे हैं जिसमें मुलायम सिंह यादव का फोटो है, इसके साथ ही पुराना कोई फोटो नज़र आ रहा है सतेंद्र का। तो कुल मिला के कहा जाए समाजवादी पार्टी का झंडा यहाँ नज़र आ रहा है। अब सतेंद्र और अखिलेश चाहते हैं कि पूरे इलाके में घूमें और इसके लिए बाकायदा उन, उन, उन्होंने जिला प्रशासन से अनुमति भी ली है और पूरी तरह से डेडिकेटेड कार्यकर्ता हैं। जोश और जुनून आप देख सकते हैं किस तरह से देखते ही बन रहा है। तो कुल मिला के कहा जाए, ये जो कहा जाए चुनावी माहौल में जो कलर्स हैं वो यहाँ मैनपुरी में इस तरह से देखने को मिल रहे हैं और कार्यकर्ताओं का जो समाजवादी कार्यकर्ताओं का जो उत्साह है वो देखते ही बन रहा है। मैनपुरी से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।